रखिए, बिजली खतरनाक होती है और घातक साबित हो सकती है। बिजली का काम करने के लिए आपके पास आवश्यक योग्यता होनी चाहिए और आपको सक्षम होना चाहिए। कैपेसिटर के दोनों टर्मिनल को ना छुएं कि उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स स्टोर हो सकते हैं और आपको झटका लग सकता है। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रोफेशनल रिपेयर चैनल। मैं आपका अपना दोस्त संजय पांडे। जैसे कि आप डिस्प्ले पर देख पा रहे हैं, एक हमारे पास पंद्रह वाट की M C P C B plus पंद्रह वाट का हमारे पास एच पी एफ ड्राइवर दिख रहा है। जैसे कि इसको हमने एक पंद्रह वाट के सिस्का LED DRIVER से निकाला हुआ है। जैसे कि आप इसको देख रहे हैं कि इसमें जो फर्स्ट आपको प्रॉब्लम डिस्प्ले पे दिख रही है, उसका इसका जो है फ्यूजेबल रेजिस्टेंस बर्न हुआ है। क्योंकि मोस्टली जितनी सारी जितना सारा एच पी एफ ड्राइवर होता है उसमें कहीं ना कहीं जब भी कोई प्रॉब्लम्स आती है तो आपका फर्स्ट जो है फ्यूजेबल रेजिस्टेंस बर्न होता है। चूँकि चूँकि जो ये हमारी जो पीसीबी होती है, एच पी एफ ड्राइवर की पीसीबी होती है, इसमें जो दो पार्ट ऐसे माउंट होते हैं, जैसे आपका ये M O V plus fusible resistance, इसका सिर्फ काम होता है सर्किट को प्रोटेक्ट करना। तो ये क्या होता है, जब भी ऐसी कोई प्रॉब्लम्स होती है तो उस कंडीशन में ये बर्न हो जाता है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे कि जो ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस बर्न हुआ है इसमें क्या ऐसी प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस बर्न हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट हम लोग इसके इस दोनों फ्यूजेबल रेजिस्टेंस को इस सर्किट से इसको इस सर्किट से इस तरह से हम लोग फर्स्ट कर लेंगे रिमूव। उसके बाद हम लोग इसमें दो नए फ्यूजेबल रेजिस्टेंस लगाएंगे और इसको टेस्ट करेंगे कि क्या ऐसी प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से इसका फ्यूजेबल रेजिस्टेंस बर्न हुआ है। तो फिर उसके बाद हम लोग इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। जैसे कि आपने देखा, हमने इसके इसमें दो फ्यूजेबल रेजिस्टेंस इस तरह से इसमें 82 ओम्स का 1 वाट 9 वोल्ट सॉरी 82 ओम्स का फ्यूजेबल रेजिस्टेंस हमने ये इस पर लगा दिया है। और इसको फर्स्ट हमने करेंगे सीरीज़ पे टेस्ट। जैसे कि आपने देखा, हमने इसको सीरीज़ लैम्प पे इस तरह से कनेक्ट कर दिया और ये हमारा है सीरीज़ का बोर्ड।
और प्लग को हम इधर इस तरह से करेंगे और जैसे कि आप देख रहे हैं ये जो हमारा सीरीज लैम्प है उसमें कहीं ना कहीं ये शॉर्टिंग बता रहा है। तो अब हम लोग इसको एक बार पैरेलल बोर्ड में लगा के टेस्ट करेंगे कि तब देखते हैं कि इसमें क्या रिएक्ट करता है ये। ये वाला जो आप पॉइंट देख रहे हैं ये हमारा पैरेलल का है और दूसरा साइड का सीरीज़ का है। तो हम इसको लगाएंगे इसमें इस तरह से पैरेलल बोर्ड में और उसके बाद हम इसको करेंगे थोड़ा सा जूम और अब हम लोग इसको करेंगे इस तरह से ऑन, देखते हैं क्या होता है। जैसे कि आपने देखा इसके अंदर जो है मेजर शॉर्टिंग है, जिसकी वजह से जो हमारा fusible resistance first time burn हुआ था वो फिर से सेकेंड टाइम भी बर्न हो गया है। तो अभी हम लोग इसको देखेंगे कि इसके अंदर कौन सा और दूसरा पार्ट फेलियर है जिसकी वजह से हमारा ये प्रोटेक्शन का फ्यूजेबल रेजिस्टेंस फिर से बर्न हो गया। तो उसके लिए हम लोग इस तरह से इसको करेंगे साइड पे और अब हम लोग यूज़ करेंगे मल्टीमीटर। और मल्टीमीटर को हम ले जाएंगे ये आपका बज़र मोड पे। जैसे कि हम इस डिस्प्ले पे देख रहे हैं जो हमारा फर्स्ट लगा हुआ है इसमें आपका फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है, सेकंड जो है हमारा इसका पीएफ और साइड पे जो है आपका एमओवी और उसके बगल में आपका ये जो है ड्रम कॉइल।
और उसके बाद फिर हमारा एक एमओवी है जो कि ब्रिज इलेक्ट्रीफायर के, जहाँ से ब्रिज इलेक्ट्रीफायर डीसी को कन्वर्ट करता है उसके बाद है। तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप फर्स्ट जो हम लोग चेक करेंगे, क्योंकि इसमें जो दो फर्स्ट जो है हमारा फ्यूजेबल रेजिस्टेंस तो, तो खराब है, दूसरा हमारा जो इसमें होता है वो ड्रम कॉइल। ड्रम कॉइल को हम लोग ऐसे बजर मोड पे, ये जो साइड पे, ये साइड पे, ये बजर मोड पे हमारा एकदम परफेक्ट बता रहा है। दूसरा हमारा साइड का जो फर्स्ट वाला पीएफ है वो भी हम लोग ऐसा टेस्ट करेंगे, पीएफ बता नहीं रहा है, इसका मतलब पीएफ हमारा परफेक्ट है। इसके बाद जो हमारा साइड का एक और कंपोनेंट बचा वो है हमारा एमओवी, मेटल ऑक्साइड बैरिस्टर। और जैसे कि आप डिस्प्ले पे देख रहे हैं कि हमारा जो एमओवी भी लगा हुआ वो भी एकदम परफेक्ट बता रहा है। अभी इसके बाद जो है ये तो हमारे ये सारे जो कंपोनेंट हो गए वो ब्रिज इलेक्ट्रीफायर के फर्स्ट वाले जो कि आपका एसी के लिए ऑपरेट होते हैं, एसी वोल्टेज। उसके बाद फिर हमारा ब्रिज इलेक्ट्रीफायर के बाद जो है डीसी में कन्वर्ट करने का काम जो करता है फुल वेव ब्रिज इलेक्ट्रीफायर, ये हमारा लगा हुआ है। पहले जो है आपका half wave bridge electrifier, half wave आपका ब्रिज इलेक्ट्रीफायर आते थे, अभी जो है फुल वेव ब्रिज इलेक्ट्रीफायर आते हैं। ये जो हमारा इसमें ब्रिज इलेक्ट्रीफायर माउंटिंग है एम बी टेन एफ और दूसरा एक आता है एम बी टेन एस, चूँकि उसमें सेम ही रहता है, थोड़ा थिकनेस का फ़र्क रहता है। और उसके बाद, उसके बाद भी दूसरे आते हैं आपका एम बी सिक्स एफ करके, लेकिन इसमें जो हमारा लगा हुआ है एम बी टेन एफ, ये something near about thousand voltage को ए सी से डी सी में कन्वर्ट करता है। तो चलिए हम लोग फर्स्ट इसको भी टेस्ट करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारा जो ये फुल वेव ब्रिज इलेक्ट्रीफायर है ये ख़राब फेलियर हो चुका है, क्योंकि इधर इसको वैल्यू नहीं बतानी चाहिए थी जहाँ पे ये वैल्यू बता रहा है। और हम लोग एक बार मार्कर से इसके ऊपर कर लेंगे मार्किंग कि हमारा जो है ये फुल वेव ब्रिज इलेक्ट्रीफायर ये फेलियर हुआ है।
जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये हमारा जो साइड का ये मूवी भी है, ये भी शॉर्टिंग बता रहा है। बट ऐसा भी हो सकता है कि इसको हम लोग फर्स्ट क्या है इस सर्किट से रिमूव करके चेक करेंगे, उसके बाद ही ये हमारा कंफर्म हो पाएगा कि ये जो हमारी एमओवी इस पे माउंटिंग है वो सही है या ख़राब है। क्योंकि कभी क्या होता है ये साइड पे लगे हुए सर्किट की भी वजह से सर्किट की वजह से भी ये बराबर वैल्यू बताता है। और उसके बाद हमारा ये साइड का जो bridge rectifier के बाद में लगा हुआ पीएफ है, ये भी हमारा जो है परफेक्ट बता रहा है। जैसे कि हमने इसको, ये आप जैसे कि वीडियो में देख, हमने ये वाला पीएफ चेक किया, ड्रम कॉइल हमने चेक कर लिया, इसकी हमने एमओवी भी चेक कर ली और हमने ये पीएफ चेक कर लिया। अभी ये वाला एमओवी जो है वैल्यू तो बता रहा है, बट इसको हम लोग सेकेंड कुछ टाइम के बाद इसको रिमूव करके फिजिकली चेक करेंगे कि कभी-कभी क्या होता है सर्किट इधर से कंप्लीट होती है, उसकी वजह से भी ये वैल्यू दिखाता है। तो अभी हमारे पास इसमें दो और कंपोनेंट टेस्टिंग के लिए बचे हैं। एक हमारा ये ये इंडक्टर है, जैसे कि इंडक्टर भी हमारा परफेक्ट है। अभी इसके बाद हमारा जो साइड का इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर लगा हुआ है, कैपेसिटर के लिए हम मल्टीमीटर को ले जाएंगे कैपेसिटर के मोड पे और हम लोग इसकी वैल्यू को पॉजिटिव को पॉजिटिव की तरफ से और नेगेटिव को हम लोग करेंगे, क्योंकि हमारा ये इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर जो है इसमें आपका नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों है। तो ये आपका राइट हैंड पे हमारा इसमें पॉजिटिव है और लेफ्ट हैंड पे हमारा इसमें नेगेटिव है। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, ये जो अभी वैल्यू बता रहा है ये हंड्रेड यू एफ वैल्यू बता रहा है। इसके ये मतलब है कि जो हमारा इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर है, जैसे कि आप डिस्प्ले पे देख रहे हैं हंड्रेड यू एफ और हंड्रेड वोल्ट का इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर, इसका मतलब जो है ये इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर भी एकदम ओके है। और अभी जो हमारे पास बचा हुआ पार्ट है जो कि इसमें कुछ वैल्यू बता रहा है शॉर्टिंग का, बट हम लोग इसको फर्स्ट सर्किट से रिमूव करके इसकी वैल्यू को नापेंगे, उसके बाद ही ये एकदम कंफर्म हो पाएगा कि एक्चुअल में इसके अंदर ये प्रॉब्लम, शॉर्टिंग की प्रॉब्लम है या नहीं।
पकड़ने का स्पेस थोड़ा कम है, लेकिन हमें क्या है कि आपको प्रॉपर तरीके से इसको दिखाना है। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने इसकी एमओवी को ये रिमूव कर लिया और हम लोग इसकी वैल्यू को अभी चेक करेंगे और फिर हम इसको ले जाएंगे किलोम्स पे। जहाँ तक आप देख रहे हैं कि इसमें अभी जो हमारा मीटर है वो कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब जो हमारा एमओवी है वो बिल्कुल परफेक्ट है। क्योंकि ये जो वैल्यू बता रहा था ये सर्किट जो है, ये जो हमारा एमओवी लगा हुआ है वो इधर से और ये सर्किट बीच में है, तो इसके लिए ये जो है वैल्यू डिस्प्ले कर रहा था। अभी हम लोग सेम इसको इसी तरह इस पर जैसे कि हमने इसकी एमओवी को प्रॉपर तरीके से माउंटिंग कर दिया। अभी जो इसमें प्रॉब्लम है वो हमारे इसके फुल वे bridge rectifier में है और हमारा ये फ्यूज़ बार रेजिस्टेंस भी इसमें बर्न हो चुका है। तो हम लोग इस फ्यूज़ बार रेजिस्टेंस को भी करेंगे रिमूव। जैसे कि हमारा जो है ये प्रॉपर तरीके से हो गया है, प्रॉपर तरीके से हो गया है क्लीन। और उसके बाद हम इसमें इस तरह से दोनों फ्यूज़ रेजिस्टेंस जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा दोनों फ्यूज़ रेजिस्टेंस ये, और इसको हम लोग ऐसा साइड से मोल्ड कर देंगे। मोल्ड करने के बाद इसके ऊपर हम लोग प्रॉपर तरीके से जैसे कि हमने इसके ऊपर प्रॉपर तरीके से कर दिया है सोल्डिंग। और अभी जो हमारा मोस्ट वाला बचा हुआ मेन जो पार्ट है वो हमारा फुल वेव bridge rectifier है, जिसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। तो उसके लिए हम लोग अपने कंपोनेंट बॉक्स से एक जस्ट न्यू आपका फुल वेव bridge rectifier, इसका जो पार्ट है वो हमारा M sorry M B ten S, और ये दूसरा जो इसमें माउंटिंग हुआ है वो एम बी टेन एफ है, जो कि सेम चीज़ें हैं बट थोड़ा सा थिकनेस का फ़र्क है। और हम लोग अभी इसको करेंगे, थोड़ा सा इसको हमें केयरफुली निकालना पड़ेगा जिससे कि इसका हमारा जो टर्मिनल है वो ख़राब ना हो। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने इसमें इसका फुल वेव जो bridge rectifier है उसको हमने रिमूव कर लिया। उसके बाद हमने इसके दोनों टर्मिनल को प्रॉपर तरीके से अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये जो इसका bridge rectifier का जो टर्मिनल है, जैसे कि आप दोस्तों देख रहे हैं ये वाला जो इसका टर्मिनल है वो नेगेटिव है और ये वाला पॉजिटिव का है। और हमने इसको इस तरह से और इसको हम लोग अच्छी तरह से करेंगे इस पर सोल्डिंग बहुत इसी तरीके से।
फर्स्ट हमने इसके ऊपर थोड़ा सा टाका लगा लिया, उसके बाद अब हम लोग इसमें प्रॉपर अच्छी तरीके से इसके ऊपर सोल्डिंग करेंगे, क्योंकि एक लेग जो है हमने इसको प्रॉपर तरीके से सोल्ड कर दिया था। अभी ये हम लोग इसके चारों लेग को प्रॉपर तरीके से इस पर, जैसे कि आपने देखा हमने इसके चारों लेग को प्रॉपर तरीके से सोल्डिंग कर दिया है। और इसके बाद जो इसकी ये मूवीज़ जो है रिमूव हो गई थी, वो साइड से हम लोग इसको जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं हमने इसमें आपका ये दोनों फ्यूजेबल रेजिस्टेंस और ये हमारा ये full wave bridge rectifier M B ten S को इसके ऊपर माउंटिंग कर दी। अभी हम लोग पहुंच गए हैं फाइनल मोमेंट पे और इसको हम लोग करेंगे टेस्ट कि अभी जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम इसकी रिजॉल्व हुई कि नहीं। अगर नहीं होगी तो फिर इसके बाद हम लोग बाकी तो हमने सारी चीज़ों को क्रॉस करके टेस्ट कर लिया। अभी इसके बाद फिर हम लोग अगर नहीं होगी प्रॉब्लम रिजॉल्व तो जहाँ तक है इसमें अगर कुछ और प्रॉब्लम होगी तो हम लोग करेंगे इसको टेस्ट। और हमने ये सीरीज लैम्प को इस तरह से किया और उसके बाद हमने इसको हमने दोनों ऐसे इसके दोनों टर्मिनल को हमने पॉजिटिव को एक सिरे से और दूसरे वाले को दूसरे सिरे से इस तरह से हमने कर दिया कनेक्ट। और हम लोग इसको अभी इस तरह से लगाएंगे इसको सीरीज लैम्प में।
और अब हम लोग करेंगे इसको ऑन। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारी बल्ब जो है प्रॉपर तरीके से ये ग्लो कर रही है। तो इसका मतलब जो इसमें प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम जो है इसके फुल वेव bridge rectifier में थी, जिसकी वजह से इसका जो फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है वो बर्न हो रहा था। अभी एक बार हमने इसको सीरीज़ में टेस्ट किया, अभी दूसरा इसको हम लोग पैरेलल में भी लगा के टेस्ट कर लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं अभी हमारे जो बल्ब है ये प्रॉपर अच्छी तरीके से ग्लो कर रही है। तो कभी इन फ्यूचर अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आप इस वीडियो के माध्यम से ऐसी चीज़ों को समझ सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को आप लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और चैनल को मोस्टली सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.